ये महस किसी शादी का निमंतरन काट भर नहीं है बलकि समाज की बदलती सोच का उधारन भी है लोकतंत्र के महापर्व के प्रती लोगों के नजरिये में आते बदलाब नमूना भी है सीतापुर के रहने वाली सिधार्थ की शादी पहले से तै थी 29 नवंबर को अकांशा के साथ उनके साथ फेरे की तारीक भी तै हो गई थी लेकिन 28 अक्टूबर को चुनाव आयोग ने यूपी निकाए की घोशना की तो सीतापुर में 29 नवंबर को मतदान की तिथी तै कर दी मतदान के दिन विवा की तारीक ये सोचकर ही लोग घवरा जाते हैं क्योंकि मतदान के दिन कर्फियू जैसे हालाद होते हैं पर लीक से हटकर सोचने वाले सिधार्थ और उनकी भावी जिवन संगिनी ने मतदान की तारीक को भी अपने सामाजिक सरोकार से जोड़ दिया सिधार्थ ने अपनी शादी के लिए कार छबवाए तो इस संदेश के साथ सारे काम छोड़ दो सबसे पहले वोट दो खास बात ये है कि अकांशा लखीम पुर खीरी की हैं और वहां भी 29 नवंबर को ही वोट डाले जाएंगे चुनाव आयोग ने जो अभी 29 तारीक को इलेक्शन गोशित किया है जो सीतापूर में है और भी जगह पे है तो उसको देखते हुए कि आजकल लोग घर से वोट देने के लिए नहीं निकलते हैं हाला कि विवाह की सारी रस में सीतापूर में ही पूरी की जानी है लड़के पक्षवाले तो सीतापूर में मत्दान करेंगे ही जब तक हम अपना वोट घर से निकल के नहीं देंगे तब तक स्वस्थ लोकतंतर नहीं आ सकता है इसलिए सबसे गुजारिश है कि अपना काम आप करने के साथ साथ मता अधिकार का भी प्रोग अबश्य करें शादी के कार्ड पर छपी ये दो लाइन सिर्फ मत्दान के महत्व को ही नहीं बता रही बलकि मुश्किल हालात में भी सखारात्मक सोच का प्रदर्शन भी कर रही है ये सच है कि मत्दान के दिन किसी जलसे या समाहरों के आयोजन में दिक्कते आती ही है हो सकता है सिधारत और उनके परिवार और नाते रिष्टेदारों को भी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़े लेकिन उन्होंने समाज को जो संदेश दिया है उसके सामने बड़ी से बड़ी परेशानिय भी बौन इसावित होंगी समीर, APN, सीतापुर